कटारिया ने पहले वीडियो बनाया था क्या सिस्टम के बारे में। Adnan ने ये बताया कि मेरे को याद है, अब तू भी याद कर ले। देखा क्योंकि Adnan ने स्टैंड लिया सना का, तो वो वजह से उसको तमीज़ नहीं है बात करने की लड़कियों से। अब खुद की वाली पे बात आई थी तो उसने चमाट रख दिया। बहुत झगड़ा कर रहे हो वो नेज़ी को भी, फिर वो झगड़ा कर रहे, फिर उसकी वाइफ, मतलब वो झगड़ा ही करने आया वहाँ पे। उसको मालूम है कि कैसा गेम खेलना चाहिए। स्मार्ट है, बहुत स्मार्ट है। आ, अनिल सर मतलब अभी वो फर्स्ट है ना, तो अनिल सर अच्छा कर रहे हैं वैसे। मेरे ख्याल से नेक्स्ट सीज़न और अच्छा करेंगे, उनको समझ में आएगा। बाकी सलमान भाई रहते तो बहुत मज़ा आती, बहुत मज़ा आती। नहीं, मेन बात माहौल गर्म रहता है ना, बहुत गर्म रहता है। अनिल सर भी बोले तो वो समझ रही नहीं है, है या फिर बहुत ज़्यादा ही समझदार है। हमारे पास ये ट्रॉफी आ रही है, हम तो यही उम्मीद लगाए हैं। हाय, मेरा नाम है Faiz Baloch, आप देख रहे हैं Buzzzooka TV.
Hello and welcome to Buzzzooka TV, मैं हूं शिवम। दोस्तों आपको बता दूं कि बिग बॉस OTT 3 बहुत ज़ोरों शोरों से चल रहा था ऑलरेडी, लेकिन जब से Adnan भाई गए हैं तो और ज़्यादा ज़ोरों शोरों से चलने लगा है। उन्हीं के गेम के बारे में बात करें, उन्हें सपोर्ट करने के लिए फैज़ भाई हमारे साथ हैं। Thank you so much for joining us first of all.
Thank you so much भाई। हमारे भाई अभी अंदर गए, इंशाल्लाह हमारे पास ये ट्रॉफ़ी आ रही है, हम तो यही उम्मीद लगाए हैं। हमारे फैंस ने भी यही बोला है कि हमारे पास ही आ रही, धारावी आएगी ट्रॉफ़ी।
लेकिन अगर मैं पूछूं ये कॉन्फिडेंस क्यों, किस लिए, कितना इतना कॉन्फिडेंस Adnan भाई पर क्यों, क्या स्पेशलिटी है उनकी कि भाई आप बोल रहे हैं कि भाई ट्रॉफी आई जाएगी?
भाई एकदम रॉ है और उनका ऑरा ही अलग है और एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है और स्टैंड लेने में भी मतलब एकदम खड़े रहते हैं। तो भाई की बात अलग है, घर में सबसे अलग है इसके लिए।
ओके, लेकिन जब उनको ऑफर आया बिग बॉस का, आ, हमें पता चल गया था, जर्नलिस्ट को पता चल जाता है।
यस, मेरे को ऐसा लगता है।
आ, आप लोगों का क्या रिएक्शन था जब आपकी पूरी जीरो सेवन टीम बैठी होगी, ऑफ कोर्स बैठी होगी, अगर दोस्त हैं सारे बैठे होंगे कि भाई क्या करना है अंदर जाकर, कैसे स्ट्रैटेजी में, क्यों दोस्त तो सपोर्ट करते हैं ऑब्वियसली, खड़े हो जाते हैं। आ, आप लोगों का क्या रिएक्शन था, आप लोगों में क्या कुछ बात हुई थी?
हम लोग में ऐसी कुछ खास बात नहीं हुई। दो दिन पहले मालूम पड़ा तो हम लोग सबसे पहले उसको कॉन्ग्रेचुलेशन करने के घर पे, एंड बाकी सब अपनी अपनी टिप्स बताया उसको। उसमें थोड़ा सा बस गुस्सा ज़्यादा है अपने भाई में, तो मैं बोला ये कंट्रोल रखो क्योंकि हम हम बिग बॉस में जा रहे हैं, नॉमिनेट नहीं होने। <laughs> तो थोड़ी बहुत यही सब बातें हम उसको बताए कि मत करना वो सब जाके। तो मतलब फॉलो कर रहा है मेरे ख्याल से फॉलो कर रहा है, कब तक करेगा वो नहीं मालूम है।
गुस्सा मत करना जाए। लेकिन जब जैसे ही वो अंदर घुसे, कटारिया पर एक तरीके से he took a dig on you know Kataria, काफ़ी उन दोनों में एक मनमुटाव सा दिखा कि पहले की जो बातें हुई थी।
क्योंकि हाँ, क्योंकि कटारिया ने पहले वीडियो बनाया था क्या सिस्टम के बारे में, तो Adnan ने उसको वहाँ पे जाके इसके लिए ही उसको हाई नहीं बोला, इसलिए उसने बोला ज़ीरो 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 सेवन। इसके लिए उसको समझाया कि वो उसको याद था। Adnan ने ये बताया कि मेरे को याद है, अब तू भी याद कर ले, तो उसको याद दिला दिया उसने।
लेकिन अभी झगड़े भी हुए हैं अरमान के साथ, मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा कुछ झगड़ा हो गया है, बहुत ज़्यादा बात बढ़ गई है, बात बहस हो गई है, you know बात हाथापाई तक उतर आई है।
हाँ, मैं देखा क्योंकि Adnan ने स्टैंड लिया सना का, तो वो वजह से उसको तमीज़ नहीं है बात करने की लड़कियों से। अब खुद की वाली पे बात आई थी तो उसने चमाट रख दिया।
और फिर अपनी मतलब दूसरे पे बात आई तो फिर भड़क रहा है, बात करने की तमीज़ नहीं Adnan क्या क्या बोलते आंग पे आ रहा है, तो दिस इज़ नॉट गुड.
लेकिन Adnan भाई की जर्नी के बारे में बात करने से पहले मैं ये लाइक आपने ये सवाल you know ये टॉपिक छेड़ा है तो मैं बात करना चाहूँगा।
हाँ।
विशाल ने सिर्फ इतना कहा था कि भाभी सुंदर लगती हैं,
हाँ तो हाँ पता है,
कृतिका को कहा था कि भाभी सुंदर लगती हैं। पायल ने स्टेज पर आकर कुछ अलग तरीके से पोर्ट्रे किया उस ची, उन चीज़ को। आ, हाँ
मतलब बराबर उसको मारना तो नहीं चाहिए था, ये सबसे बड़ा पॉइंट है। हाथ नहीं उठाना चाहिए था, और हाथ उठा दिया है तो बिग बॉस को उसको रखना नहीं चाहिए था। जैसे अपना रूल चलता है, बहुत सालों से चल रहा है कि जो भी हाथ उठाएगा वो नॉमिनेट हो जाएगा, वो घर से बाहर। तो ये बार पता नहीं अरमान मलिक पे कौन सी मेहरबानी है, वो अभी भी शो पे है।
बिल्कुल, आपको लगता है कि बिग बॉस बायस हो रहे हैं थोड़ा सा? क्योंकि पिछली बार पिछले सीजन में अगर ऐसा हुआ था कि अभिषेक ने समर्थ को थप्पड़ मारा था, उसको इमीडिएटली टर्मिनेट किया गया।
बराबर अभिषेक के बारे में बराबर, फिर उसको लाए वो ठीक है, लेकिन इसको तो निकाले ही नहीं, इसको सिर्फ नॉमिनेट किए एक हफ्ते के लिए। बहुत छोटी सज़ा थी, बड़ी देना चाहिए था थोड़ी। हाँ
लेकिन पायल, कृतिका, पायल जब एंट्री किया उन्होंने स्टेज पर आई, शी ब्रोक डाउन कि यार ऐसा किया इसने, you know छः दिन या एक हफ्ते ऐसा कुछ तो उन्होंने बोला था कि मेरी फ्रेंड्स ऐसा एक बर्थडे पार्टी पर घर आए, उन्होंने नंबर एक्सचेंज किया शायद फ़ोटोज़ भेजने के लिए, हाँ फ़ोटोज़ भेजने के लिए नंबर एक्सचेंज हुए, तो वो रो रही थी पूरी तरह से कि ऐसा हुआ, मैं नहीं चाहती हूँ किसी के साथ ऐसा हो।
हाँ अच्छा, ये सब भी हुआ, ये सब तो मेरे को नहीं मालूम है।
आपको लगता है कि ये सारी चीज़ें स्टेज पर आना, इतने बड़े you know मंच पर आकर बोलना is good?
It's not good, of course not good. मतलब ये बाहर की बातें बाहर ही रहना चाहिए, तो वो अच्छी बात है। जो घर की बात है वो घर में करो, बाहर आके तो बोल सकते हो ठीक है, लेकिन घर में भी बहुत सारे जन देख रहे हैं, इट्स नॉट गुड.
Okay. लेकिन अब जब Adnan अंदर जा चुके हैं, Adnan का एक कॉन्वर्सेशन हुआ दीपक सर के साथ, दीपक जो बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं, उनको उन्होंने लाइक थोड़ी ऊंची आवाज़ में उन्होंने बात की है ना, बोले कि आप बकबक मत करिए, आप बीच में मत बोलिए, मैं बोल रहा हूँ तो आप सुनिए।
हाँ बराबर बराबर, क्योंकि वो सुन नहीं रहे थे ना भाई।
ये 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 बात पर लोग Adnan को काफ़ी ट्रोल कर रहे हैं, क्योंकि Deepak ji is very senior, senior होने के साथ साथ वो बहुत बड़े जर्नलिस्ट भी हैं, तो शायद उन्हें ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी, लोगों का ऐसा पर्सपेक्टिव है।
हाँ बराबर, लोगों का है, नहीं करना चाहिए था थोड़ी मतलब, लेकिन वो सुन नहीं रहे थे। मैंने देखा पूरा, Adnan बोल रहा है मेरी बात तो सुनो, उसने तीन बार बोला, उसने तीन बार में भी नहीं सुने दीपक सर, तो उसने फिर ये बात किया। तो मेरे को नहीं लगता ऐसा कुछ गलत है।
लेकिन आपको लगता आपको लगता नहीं है कि इससे लोगों का सपोर्ट थोड़ा कम होगा, क्योंकि लोग चाहते हैं कि भाई आप कुछ भी हो, आपका झगड़ा है तो आप अपने सीनियर की रिस्पेक्ट करिए।
उसने रिस्पेक्ट किया, ऐसा कुछ डिसरिस्पेक्ट तो कुछ नहीं किया मेरे हिसाब से, तो लोगों का सपोर्ट तो रहेगा हमेशा।
ओके, अब साई के साथ कटारिया का एक बहुत बड़ा झगड़ा हुआ, गाली गलौच हुई, वो गाली को ऑफकोर्स पी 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 करना पड़ा, वो जस्ट क्या है कि फैमिली ऑडियंस उसी चीज़ उस चीज़ को देखती है।
वो देखा मैंने, देखा वो। यस यस हाँ। हाँ हाँ ऑफ कोर्स।
आपको लगता है कि गाली गलौच करना, उसके बाद भी आप शो में हो, ये सही है?
ये पहले तो नहीं होता था ना, ये सब मेरे ख्याल से ओ टी टी थ्री में ही हो रहा है।
पहले नहीं होता था।
<laughs> क्यों ऐसा हो रहा है? कुछ रूल्स चेंज हुआ क्या एग्रीमेंट में?
<laughs> बताइए भाई, जवाब दीजिए।
हाँ <laughs> कुछ चेंज हुआ है तभी मतलब इतने सारे रूल ब्रेक हो रहे हैं, पहली बात तो।
फैज़ भाई पूछ रहे हैं, जवाब दीजिए। लेकिन अब वाइल्ड कार्ड में कई सारे ऑप्शंस होते हैं, दो को भी डाल सकते हैं, तीन को भी डाल सकते हैं, तो क्या अब जब आपको मौका मिलता है तो क्या आप जाना पसंद करेंगे?
डाल सकते बराबर। ये वाले सीज़न में तो मैं नहीं जा रहा हूँ, मैं शायद इसके आगे वाले में जाऊँ इंशाल्लाह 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 ज़रूर।
ओके, आगे वाले से मतलब ऑफर आ चुका है। ओके, लेकिन फैजू भाई भी एक बड़े यू नो इम्पैक्ट हैं, लोग you know उन्हें, उन्हें भी बहुत सपोर्ट करते हैं, जैसे आपको ज़ीरो सेवन की टीम को सपोर्ट करते हैं।
यस
आ, उनसे कुछ बातचीत हुई इनके गेम को लेकर या इनके जाने को लेकर?
हाँ मतलब वो भी था, साथ में था, हम लोग ने बहुत आधा एक घंटा डिस्कशन किया, फिर व्लॉग भी बनाया फैसल ने, फिर उसको समझाया भी कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, उसको पर्सनली समझाया। वो बात मेरे को नहीं पता, मैं लगता जाऊँगा तो मेरे को समझाएगा।
<laughs> लेकिन बहुत बार ऐसी बातें आई कि फैजू भाई भी जा रहे हैं बिग बॉस में।
नहीं फैसल को तो काफ़ी सालों से आ रहा है, उसको बिग बॉस नहीं करना है अभी फ़िलहाल तो। अभी वो स्किप अभी वो स्किप कर रहा है, पता नहीं कुछ रीज़न रहेगा, शायद घर वालों से दूर नहीं रह सकता हूँ, हो सकता है
अच्छा, अदनान भाई की कौन सी तीन स्ट्रेंथ बताइए आप, क्योंकि आप लोग दोस्त हैं तो आप ऑफ कोर्स जानते रहेंगे, और कौन सी तीन वीकनेस है?
ऐसा। ये तुमने तो मेरे को बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन दे दिए, ये ये अदनान मारेगा मेरे को बाहर आके।
नहीं, लेकिन आप दोस्त हैं तो आप बोल सकते हैं।
आ, बहुत हम्बल है, बहुत केयरिंग है, और स्ट्रेंथ की बात की तो बॉडी तो देख रही है आप लोग उसकी, माशाल्लाह।
नहीं, बॉडी तो कमाल की है भाई, नो डाउट, नो डाउट।
इसने टी शर्ट उतार के वहाँ पे सब लोग जिम करना चालू कर दिए। हाँ वो जब से कोई कर नहीं रहा था, लेकिन अदनान कर रहा है तो फिर सब लोग जोश आ गया सब में कि हाँ वेरी गुड, सब लोग कर रहे हैं।
हाँ, लेकिन अरमान की अगर गेम की मैं बात करूं तो बहुत लोग ऐसा बोल रहे हैं कि अरमान ज़्यादा ही एग्रेसिव हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा ही किसी पर भी कुछ भी बात कर रहे हैं। आ, आपको क्या लगता है उनकी गेम कितनी स्ट्रांग है, क्या नहीं स्ट्रांग है, क्या लगता है, what's your take on that?
बहुत झगड़ा कर रहे हो वो नेज़ी को भी, फिर वो झगड़ा कर रहे, फिर उसकी वाइफ, मतलब वो झगड़ा ही करने आया वहाँ पे। उसको मालूम है कि कैसा गेम खेलना चाहिए, स्मार्ट है, बहुत स्मार्ट है।
नेजी के साथ अपने अदनान भाई की एक अलग केमिस्ट्री देखने को मिली, बातचीत दोनों दोनों बातचीत कर, करते हुए दिखाई दी और काफ़ी you know एक डिटेल्ड कॉन्वर्सेशन में जहां एलविश के बारे में भी बात हुई कि मतलब समथिंग समथिंग है, हाँ वो बहुत रील पर वायरल हो रहा है, मैं वो कैमरे पर बोल नहीं सकता हूँ, तो क्या कहेंगे आप?
वो वो बहुत आगे तक जाएगी केमिस्ट्री। बराबर बराबर, वो देखा समथिंग समथिंग है। अच्छा
I am sure आपने वो देखा होगा।
आज देखा है शादान का भी इंटरव्यू मैंने देखा, शादा उसको अभी याद आ रही है चूड़ी की, तो शादान ने बोला मैं तेरे लिए भेज देता हूँ। तो शादान ने कलर डिसाइड नहीं किया था, तो मैं डिसाइड करता हूँ कि तेरे पे मेरे ख्याल से रेड कलर ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो मैं बोलता हूँ शादान को भिजवा देगा, या तो फिर हम लोग कटारा के हाथ से भिजवा देते हैं।
क्या ये ये जो मन मुटाव है, ये जो एक एक तरीके से कंपटीशन है, ईगो है कटारिया के लिए, एलविश यादव के लिए, ये क्या कभी ख़त्म होगी या ये कंटिन्यू गो ऑन गो ऑन होते चले जाएगा?
मेरे को नहीं लगता कभी दोस्ती हो पाएगी। हाँ। मतलब यही सबसे बड़ी बात है, यही बड़ा स्टेटमेंट है कि दोस्ती नहीं होगी तो फिर क्या हो सकता है।
लेकिन कभी एलविश यादव से लाइव बात हुई है इस बारे में?
मैं मैं मिल चुका हूँ एल वी एस मतलब मैं टेम्पटेशन आइलैंड में था तो वो शो पे मतलब आया था कुछ एक हफ़्ते होस्ट करने के लिए। यस हाँ वो टाइम पे मिला, बहुत अच्छे से मिला मेरे से। हम्म।
लेकिन अदनान को लेकर, फैजू को लेकर जिस तरीके से you know एक तरीके से पर्सपेक्टिव है उनके मन में, कटारिया के मन में, इस बारे में कभी कुछ बात हुई कि भाई आप लोग यार वीडियोस बनाते हो, ये ये सारी चीज़ें करते हैं आप?
नहीं इस बारे में नहीं इस बारे में कुछ बात नहीं हुई क्योंकि वो शो पे आया था ना कैमरे चालू थे तो इस बारे में कुछ बात नहीं हुई हमारी।
ऑफ कैमरा भी कभी बात नहीं हुई?
नहीं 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 ऑफ़ कैमरा तो बात नहीं हुई खाली कैमरे के।
हम्म, अच्छा और बहुत सारे कंटेस्टेंट हैं, Shivani is there, Shivani you know UP का एक अलग टोन लेकर आई है, तो आपको लगता है कि शिवानी इज़ डूइंग गुड या फिर वो थोड़ी सी ज़्यादा वो कर रही है?
हाँ। एक्टिंग लगती है मेरे को। मेरे को लग रहा है कि वो एक्टिंग कर रही है। समझदार बनने मतलब वो ना समझ बनने की कोशिश कर रही है कि क्या अनिल सर भी बोले तो वो समझ रही नहीं है। मतलब समझदार है या फिर बहुत ज़्यादा ही समझदार है। ये दोनों में से कोई भी एक चीज़।
ओके, कौन लगता है कि भाई ट्रॉफी उठाएगा अपने भाई के अलावा?
अपने भाई के अलावा तो कोई नहीं उठा रहा है। मैं मेरी फ़र्स्ट प्रायोरिटी है।
ओके, लेकिन इस बार जब अदनान भाई गए हैं तो सलमान भाई होस्ट नहीं कर रहे हैं, अनिल सर होस्ट कर रहे हैं।
यस
तो मैं चाहता हूँ कि ये थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन दें आप और आपकी पॉइंट ऑफ व्यू बताएं कि क्या आपके आपको अनिल सर के अंदर क्या सबसे ज़्यादा अच्छा लग रहा है।
अनिल सर मतलब अभी वो फ़र्स्ट है ना तो अनिल सर अच्छा कर रहे हैं वैसे। मेरे ख्याल से नेक्स्ट सीज़न और अच्छा करेंगे उनको समझ में आएगा। बाकी सलमान भाई रहते तो बहुत मज़ा आती है। बहुत मज़ा आती। नहीं मेन बात माहौल गर्म रहता है ना। बहुत गर्म रहता है। सब डरे रहते सब डरे रहते भाई से।
Thank you so thank you so much. Lastly any message to the fans, to the viewers?
Thank you so much guys ऐसे ही अदनान को सपोर्ट करो। आपकी हमको बहुत ज़रूरत है। वोटिंग टाइम पे रुकना नहीं। सिर्फ़ वोट करते रहना। Love you all.
Thank you thank you भाई, ऑल द बेस्ट.